Hello friends, welcome to Gayatri Guides. तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे शब्द रचना, तत्सम शब्द होते हैं, तद्भव, उपसर्ग और प्रत्यय क्या है, ये हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट है, डीएलएड है, टीटी होगा, सीटेट टेट एग्जाम के लिए, टीचर रिक्रूटमेंट की जो भी एग्जाम है उसके लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हमारा एस फाइव जो सब्जेक्ट है हिंदी अध्ययन अध्यापन शास्त्र, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन मार्क के लिए इसमें जो क्वेश्चन है वो पूछा जा सकता है, उसके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। शुरुआत ही हमारी डीएलएड से है, इसलिए डीएलएड के आ, मतलब व्यू से हम देखेंगे तो इम्पोर्टेंट ज़रूर है। ठीक है, तो हिंदी के पहला जो प्रकार है शब्दों के प्रकार, तो उसमें है तत्सम शब्द। तो देखेंगे क्या है तत्सम शब्द। पहला पॉइंट है जो संस्कृत सॉरी जो शब्द संस्कृत से हिंदी भाषा में जो के त्यों बिना किसी परिवर्तन के लिए गए हैं उन्हें हम तत्सम शब्द कहेंगे। मतलब जो संस्कृत भाषा से जो शब्द आए हैं हिंदी में, जैसे कि तैसे आए हैं, बिना किसी परिवर्तन के, बिना किसी चेंज के आए हैं, उसे हम क्या कहेंगे, तत्सम शब्द कहेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल है सत्य, ग्राम, आशा, सर्प, नदी, श्री, पर्व, पत्र, पुष्प एटसेट्रा। ठीक है, ये क्या है हमारा फर्स्ट पॉइंट था, ये तत्सम शब्द वाला, कि जैसे कि तैसे बिना किसी परिवर्तन के जो शब्द हमने हिंदी में लिए हैं संस्कृत से, जिसे हम तत्सम शब्द कहेंगे। दूसरा पॉइंट क्या कहते हैं, कुछ शब्द प्राकृत, पाली या अपभ्रंश से भी हिंदी में आए हैं। जो पाली भाषा होती है, प्राकृत मतलब विदेशी भाषा होती है, मतलब जो जहाँ पे बहुत सारे लोग रहते हैं, प्राकृत भाषा हम जिसे कहते हैं, वहाँ पे जो भाषा बोली जाती है, अपभ्रंश से भी लिए गए हैं, जैसे कि कुसुम, दंड, काल, अचल आदि। ये क्या है, हमारा दूसरा पॉइंट है, जिसे हम क्या कहेंगे, तत्सम शब्द कहेंगे। तीसरा पॉइंट बताया गया है, ऐसे शब्द जो आधुनिक, तकनीकी, वैज्ञानिक अथवा परिभाषिक शब्द है, उन्हें संस्कृत व्याकरण के नियमों के आधार पर हिंदी में प्रचलित किया है। जैसे कि नगर पालिका, म्यूनिसिपैलिटी हम जिसे कहते हैं, म्यूनसिपैलिटी, वाहन वेहिकल हम जिसे कहते हैं, वायुमान होता है या फिर वायुयान सॉरी एरोप्लेन, प्रवाचक जैसे कि रीडर। ये शब्द क्या है जो संस्कृत व्याकरण के नियमों के आधार पर हिंदी में क्या किए गए हैं, प्रचलित किए गए हैं। ऐसे आधुनिक मतलब जो मॉडर्न होते हैं, तकनीकी, वैज्ञानिक, साइंटिफिक जो पारिभाषिक शब्द हम इसे कहते हैं, उसे भी हम क्या कहेंगे, तत्सम शब्द कहेंगे। ठीक है, तो ये थी हमारी तीन बातें यहाँ पे जिसे हम तत्सम शब्द कह सकते हैं, तीन पॉइंट के अनुसार। पहला है जो संस्कृत शब्द लिए गए हिंदी में, जो किसी बिना परिवर्तन के लिए गए हैं, उसे हम तत्सम शब्द कहेंगे। दूसरा पॉइंट था हमारा यहाँ पे कि जो शब्द प्राकृत है या फिर पाली भाषा से लिए गए हैं, उसे हम क्या कहेंगे, तत्सम शब्द कहेंगे। और तीसरा पॉइंट क्या था, जो आधुनिक है, प्राकृतिक है या फिर किसी वैज्ञानिक परिवर्तित भाषा से लिए गए हैं, संस्कृत की भाषा से हिंदी में लिए गए हैं, उसे हम क्या कहेंगे? तत्सम शब्द कहेंगे। दूसरा पॉइंट देखेंगे, दूसरा प्रकार देखेंगे, तद्भव शब्द। अब तद्भव शब्द का अर्थ क्या है? तत् प्लस भव का अर्थ है उससे उत्पन्न होना, मतलब तत् प्लस भव से जो शब्द है, जो अर्थ है उससे उत्पन्न होता है, उसे हम क्या कहेंगे? तद्भव शब्द कहेंगे। अर्थात क्या है, मूल में जो शब्द संस्कृत भाषा में थे लेकिन कुछ रूप से परिवर्तन होकर हिंदी में स्वीकार हुए हैं। पहले क्या है, परि तत्सम में क्या देखा, बिना किसी परिवर्तन के, है ना, बिना कोई चेंज के जो शब्द आए हैं उसे हम तत्सम शब्द कहेंगे। इन शॉर्टकट एकदम सिंपल सा है, बिना किसी चेंज के आए हुए शब्द को तत्सम कहेंगे। और कुछ रूप से परिवर्तन होकर जो शब्द संस्कृत से हिंदी में आए हैं, स्वीकार हुए हैं, उन्हें हम क्या कहेंगे? तद्भव कहेंगे। तो इसमें एग्जाम्पल क्या है, हाथ को हम हस्त कहेंगे, काम को कर्म है, दूध को दूध है, घर को ग्रह है, आग को अग्नि है, आम को आन है। इस प्रकार के जो शब्द है वो परिवर्तन होकर हिंदी में आए हैं, कहाँ से? संस्कृत से, तो उसे हम क्या कहेंगे? तद्भव शब्द कहेंगे। उसमें है देशज अथवा देशी शब्द। तो स्थानीय बोलियों में से या फिर जो शब्द हिंदी में आए हैं उन्हें हम देशज या फिर देशी शब्द कहेंगे। जो स्थानीय बोली होती है, जहाँ पे इकट्ठे बहुत सारे लोग रहते हैं, वहाँ पे जो भाषा बोली जाती है उसे हम क्या कहेंगे? स्थानीय बोली कहते हैं। जैसे कि अब महाराष्ट्र है तो महाराष्ट्र में मराठी कई स्थान में बोली जाती है, कई स्थान में हम अहिरानी बोलते हैं, कई स्थान में हम कोंकणी बोलते हैं, है ना। तो ये जो स्थानीय बोलियाँ होती है वहाँ से कुछ शब्द लिए गए हैं, उसे हम क्या कहेंगे? देशज या फिर देशी शब्द हम उसे कह सकते हैं। जैसे कि खाट, झाड़ू, खिड़की, झुग्गी, पेट, खोट, चूड़ी, कांच, बाजरा एटसेट्रा। ठीक है, अब विदेशी शब्द क्या है? हिंदी में विदेशी भाषाओं से, जैसे कि अरबी हो, फारसी, अंग्रेजी, फ्रांसीसी, पुर्तगाली से आए हुए शब्द को विदेशी शब्द हम क्या कहेंगे? कह सकते हैं। अब ये जो फारसी, अंग्रेजी, फ्रांसीसी, पुर्तगाल, अरबी, ये जो यहाँ पे लैंग्वेज दी गई है, इसमें हमारा टीईटी एग्जाम होगा, सीटेट एग्जाम होगा, उसके शब्द हमें दिए गए होते हैं और पूछा जाता है कि ये शब्द नीचे दिया गया शब्द जो है वो कौन सी लैंग्वेज में है या फिर उसका सेम जो शब्द है वो क्या है। तो इस प्रकार के शब्द हमें एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो इसमें आप ध्यान रखना कि कौन-कौन से शब्द कहाँ से या फिर कौन सी लैंग्वेज में आते हैं। तो देखेंगे अरबी में क्या है, अरबी हम अरबी में या फिर अरबी लैंग्वेज से हमने क्या लिया है, कागज़ शब्द लिया है, तकदीर, कानून, खराब, कत्ल आदि ये शब्द क्या लिए हैं हमने, अरबी लैंग्वेज से लिए गए हैं। फारसी से क्या लिया है, कमर, मामला, किनारा, खाक, बाजार, ज़मीन, ये शब्द हमने फारसी लैंग्वेज से लिए गए हैं। अंग्रेजी में क्या कहते हैं हम, school, pencil, button, fees, committee, अपील एटसेट्रा शब्द क्या है? अंग्रेजी से है। पुर्तगाली में है कमीज, अनस्तर, अलमारी, तौलिया आदि एटसेट्रा। फ्रांसीसी में क्या है? कूपन, अंग्रेज, कारतूर सॉरी कारतूस एटसेट्रा। संकर शब्द, अब संकर शब्द क्या होते हैं? दो भाषाओं के शब्दों के मेल से बने शब्द को हम क्या कहेंगे? संकर शब्द कहेंगे। दो भाषा मतलब क्या? एक भाषा मतलब दोनों भाषा क्या है? अलग अलग है। दोनों भाषाओं के मेल से, दोनों भाषाओं से हमें जो मिला है उससे बने हुए शब्द को क्या कहेंगे हम? संकर शब्द कहेंगे। हालांकि इन शब्दों का प्रयोग साहित्यिक भाषा में बहुत कम होता है, यहाँ पे बताया गया है। जैसे कि यहाँ पे लिया गया है हिंदी और संस्कृत, दो भाषा कौन सी है? हिंदी है और संस्कृत है। वहाँ पे क्या है? वर्षगांठ, मांग पत्र, कपड़ा, उद्योग, ये शब्द जो है वो दो भाषाओं से या फिर दो भाषाओं के मेल से लिए गए हैं, उसे क्या कहेंगे हम? संकर शब्द कहेंगे। दूसरा है हिंदी और अरबी या फिर फारसी भाषा से लिया गया क्या है? किताब घर है, घड़ी साज है, थानेदार है, बैठकबाज है। किताब घर को हम लाइब्रेरी कहते हैं नॉर्मली, है ना। तो ये जो शब्द है उसे हम संकर शब्द कहेंगे, जो दो भाषा के मेल से आए हुए हैं। अगला एग्जाम्पल है संस्कृत और अंग्रेजी, जैसे कि रेडियो तरंग, रेल यात्रा, योजना, कमीशन एटसेट्रा। हिंदी और अंग्रेजी में क्या है? सिनेमा घर, टिकट घर, रेलगाड़ी, अगन गाड़ी। ये शब्द जो होते हैं, अगन बोट, ये शब्द क्या है? दो भाषाओं के मेल से बने हुए हैं, तो उसे हम संकर शब्द कहेंगे, जिसका उपयोग हम डे टू डे लाइफ में बहुत ही ज़्यादा कम करते हैं, है ना। कोई ऐसा बोलेगा कि हमें सिनेमा घर जाना है, नहीं बोलते। सब क्या बोलते हैं कि हमें मूवी देखने थिएटर जाना है, या फिर कोई हम बोलता है कि यहाँ पे हमें रेलगाड़ी में बाहर सफ़र करना है, सब ट्रेन बोलते हैं, अगन बोट, है ना। मतलब ये जो शब्द है वो कम यूज़ होते हैं हमारी डे टू डे लाइफ में, इसे हम क्या कहेंगे? संकर शब्द कहेंगे। तीसरा देखेंगे उपसर्ग। अब उपसर्ग क्या होता है? जो अक्षर या शब्दांश किसी शब्द के आदि में जुड़कर उसके अर्थ में विशेषता लाते हैं, है ना। जो शब्दांश या फिर जो अक्षर होता है वो किसी आदि शब्द में जुड़कर जिसमें क्या करते हैं, विशेषता लाते हैं, कुछ स्पेशलिटी लाते हैं, उसे हम क्या कहेंगे? उपसर्ग कहेंगे। जैसे कि प्र प्लस बल यहाँ पे दिया है, प्रबल, है ना। यहाँ पे क्या हुआ है? प्र उपसर्ग है जो कि बल शब्द के आरंभ में जुड़ गया है और अर्थ में विशेषता उत्पन्न कर रहा है, है ना। बल शब्द के, बल क्या है? एक सेपरेट शब्द है, उसके आरंभ में प्र अगर जोड़ दिया तो उसमें क्या है, एक स्पेशलिटी क्या हुई है यहाँ पे उत्पन्न हुई है, प्रबल हो रहा है ना। तो इसको क्या कहेंगे हम? उपसर्ग कहेंगे। यहाँ पे और भी एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे कि अशुद्ध है। अब शुद्ध शब्द है तो शुद्ध के प्रारंभ में हमने अ जोड़ दिया तो उससे क्या हुआ, एक मीनिंगफुल शब्द तैयार हो गया, या फिर जो शब्द है उसका अर्थ बदल गया तो उसे क्या कहेंगे हम? उपसर्ग कहेंगे। अशुद्ध है, वी प्लस देश विदेश कहेंगे, प्र प्लस भाव प्रभाव होगा हो जाएगा, परा प्लस जय पराजय हो जाएगी। तो इस प्रकार के जो शब्द होते हैं उसे क्या कहेंगे हम? उपसर्ग कहेंगे। अब यहाँ पे कुछ संस्कृत उपसर्ग दिए गए हैं। तो अति, अति हमने अगर आरंभ में जोड़ दिया और बाद में रिक्त जोड़ दिया तो अतिरिक्त है, अत्यंत है, अत्याधिक है, अप है तो अपमान हो गया, अपयश हो गया, अपकार हो गया। अगर सु हमने प्रारंभ में जोड़ लिया तो सुलेख हो गया, सुपुत्र हो गया, सुबोध हो गया, प्रति हो गया तो प्रतिदिन, प्रतिकार, प्रतिवर्ष, अनु तो अनुशासन, अनुचर, अनुकूल, अभिमान तो अभिमान, अभिमुख, अभिमा, अभियान। यहाँ पे छह एग्जाम्पल मैंने दिए हैं। हिंदी उपसर्ग में क्या होगा? अगर अध हमने आरंभ में जोड़ दिया तो अधमरा, अधपका, अधखिला इस तरह से होगा। अन अगर जोड़ दिया तो अनपढ़, अनदेखा, अनजान, अनमोल। भर जोड़ दिया तो भरपेट, भरपूर, भरसक। नी जोड़ दिया तो निपुण, निडर, निकम्मा। अ जोड़ दिया तो अछूत, अचेत, अनाथ या फिर अथाह। सो जोड़ दिया तो सुडौल, सुशांत, सुजान। इस प्रकार के शब्द क्या है? हिंदी के उपसर्ग है। आदि अरबी या फिर फारसी के उपसर्ग क्या हो गए? बे जोड़ दिया तो बेजान होगा, बेशक होगा, बेवजह, बेईमान होगा। बद जोड़ दिया तो बदनाम होगा, बदसूरत होगा, बदबू होगा, है ना। कम जोड़ दिया तो कमबख्त होगा, कमजोर होगा, कम नसीब होगा। खुश जोड़ा तो खुशहाल होगा, खुशकिस्मत, खुशरंग। गैर तो गैर सरकारी, गैर हाजिर, गैर कानूनी। ला तो लाजवाब, लावारिस, लापता। ये क्या है? अरबी या फिर फ्रांस शब्द में हम उपसर्ग जोड़ सकते हैं, जो कि हम क्या जोड़ेंगे? शुरुआत में जोड़ेंगे, शुरुआत में जोड़ेंगे या फिर प्रारंभ में जोड़ेंगे। वहाँ से क्या होगा, उसका अर्थ जो है वो बदल जाएगा या फिर अर्थ में कुछ तो विशेषता होगी, स्पेशलिटी होगी, उसे हम क्या कहेंगे? उपसर्ग कहेंगे। नेक्स्ट है फोर्थ, जो उसकी प्रत्यय। अब प्रत्यय क्या है? शब्द के अंत में जुड़ने वाले अक्षर या शब्दांश प्रत्यय कहलाते हैं। हम्म, अब उपसर्ग में हमने क्या कहा कि प्रारंभ में जो शब्द जुड़ते हैं वहां से कुछ विशेषता प्राप्त होती है, उसे क्या कहेंगे हम? उपसर्ग कहेंगे। पर प्रत्यय में क्या है कि अंत में, लास्ट में जो शब्द जुड़ने वाला है या फिर अक्षर जुड़ने वाला है, उस शब्द को क्या कहेंगे हम? प्रत्यय कहेंगे। हिंदी अधिकांश प्रत्यय अपने ही है। हम्म, जैसे कि सुंदरता, अगर यहाँ पे हमने ता जोड़ दिया, सुंदर को ता जोड़ दिया तो सुंदर हो जाएगा। हम्म, जैसे कि वीरता है, वीर प्लस ता वीरता हो जाएगा, है ना। इस प्रकार के जो शब्द होते हैं उसे हम प्रत्यय कहेंगे। अब प्रत्यय के दो प्रकार हैं मेन, कृत प्रत्यय और तद तद्धित प्रत्यय। हम्म तो पहला देखेंगे कृत प्रत्यय क्या है। कृत प्रत्यय क्या है? क्रिया के मूल धातु के अंत में जुड़ते हैं। क्रिया का जो मूल धातु होता है उसके लास्ट में जो शब्द जुड़ते हैं या फिर प्रत्यय जुड़ते हैं उसे हम कृत प्रत्यय कहेंगे। कृत प्रत्यय योग से बनने वाले शब्दों को कृतंद कहते हैं, जैसे कि होनहार, देनहार। इन शब्दों में होना और देना क्रिया है, मूल है, है ना, पर उसमें क्या किया है हमने, हार जो है वो जोड़ दिया तो उसका मूल धातु जो है उसके अंत में हमने क्या किया, हार जोड़ दिया तो उसका जो शब्द होता है, क्रिया होती है, वो बदलती है, तो उसे क्या कहेंगे हम, कृत प्रत्यय कहेंगे। हम्म आदि एग्जाम्पल यहाँ पे दिए गए हैं। और भी ऊ है तो ऊ हमने जल लास्ट में जोड़ दिया तो चलाऊ हो गया, बिकाऊ हो गया। अक्कड़ जो हमने लास्ट में जोड़ दिया तो भुलक्कड़, घुमक्कड़ हो गया। अन अगर हमने जोड़ दिया तो झाड़न, चलन, मनन, चलन हो गया, है ना। आवट जोड़ दिया तो बनावट, सजावट, दिखावट, रुकावट। वैया बदल दिया तो रवैया, गवैया, सवैया, खवैया। इस प्रकार के जो शब्द होते हैं वो लास्ट में अगर हम जोड़ दिए या फिर लास्ट में हम अगर जोड़ेंगे तो उसका क्या चेंज होगा, क्रिया जो है वो चेंज हो जाएगी, तो उसे हम क्या कहेंगे, प्रत्यय कहेंगे। अब तद्धित तद्धित प्रत्यय क्या होता है, क्रिया के अलावा अन्य प्रकार के शब्दों जैसे कि संज्ञा, सर्वनाम, विशेषनाम एवं अव्यय के अंत में तद्धित प्रत्यय जुड़ते हैं, जो कि संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, अव्यय होते हैं, उसके अंत में तद्धित प्रत्यय है जो जुड़ते हैं। जैसे कि ईमानदार शब्द में ईमान क्या है, शब्द भाववाचक है, बरोबर। इसमें क्या है, ईमान शब्द भाववाचक है, उसमें दार शब्द अगर हमने अंत में जोड़ दिया तो इस तरह के जो शब्द होते हैं इनामदार या फिर सॉरी ईमानदार शब्द यहाँ पे बनता है। बाकी एग्जाम्पल यहाँ पे दिए गए हैं। ई दिया है तो लास्ट में हम क्या कहेंगे इसको, बंगाली, गुजराती, नेपाली, है ना। अब यहाँ पे आप बोलेंगे ई कहाँ पे आया, नेपाली अगर हम ल कहेंगे नेपाल हो जाएगा। हाँ, ली कहेंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, दूसरा ई जो है यहाँ पे जोड़ा जाता है ली को, है ना। दूसरी वेलांटी जो है हम उसे कहते हैं, उसको अगर ज्वाइन करना है तो हमें क्या करना पड़ता है, दूसरा ई जोड़ना पड़ता है, और अगर पहली ली हो तो उसको छोटा ई जोड़ना पड़ता है। तो इस प्रकार के शब्द है जिसे हम प्रत्यय तद्धित प्रत्यय कहेंगे। एरा हो तो चचेरा, ममेरा, मौसेरा। ईक हो तो धार्मिक, नैतिक, आर्थिक। पन हो तो बचपन, लड़कपन, बालकपन। पा हो तो बुढ़ापा, मोटापा। इस प्रकार के जो शब्द होते हैं उसे हम प्रत्यय या फिर तद्धित प्रत्यय कहेंगे। तो इस टाइप का आज का ये शॉर्टकट वीडियो था। I hope कि सो आपको वीडियो जो है वो पसंद आया होगा, समझ में आई होगी बात कि तद्भव समास सॉरी शब्द क्या है, तत्सम शब्द क्या है, उपसर्ग क्या है, प्रत्यय क्या है, प्रत्यय के प्रकार क्या है, प्रत्यय के दो प्रकार पड़ते हैं, कृत एंड तद्धित, है ना। तो ये इस प्रकार का वीडियो था।
अगर वीडियो पसंद आए हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर अगले किसी नए वीडियो के साथ। Bye bye, take care.